हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। और देखिए, ये ब्लाउज पीस के बचे हुए पीस में से हम कुछ अलग कुछ नया बनाएंगे। 3.5 बाय 3 इंचज़ के ये छोटे छोटे पार्ट मैंने लिए हैं और ये है 4.5 बाय 3.5 इंचज़ के दो पार्ट और 2 बाय 14 इंचज़ की हमने ली है ये स्ट्रिप और फिर ले ली है हमने 12 बाय 3.5 इंचज़ की ये स्ट्रिप और 12 बाय 9 इंचज़ के हमने ये बड़े से पार्ट को लिया है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हल्का सा राउंड शेप देना है 0.5 इंचज़ पे और इसे कट कर लीजिए और फोल्ड करके दूसरी साइड का कॉर्नर भी ज़रूर से कट कर ले। अब इसी के नाप से आपको दूसरा पार्ट भी कट कर लेना है। तो दोनों पार्ट हमारे रेडी हैं। अब हम दो स्ट्रिप ले लेंगे जिसका नाप है 22 बाय 3 इंचीज़ और इसे दोनों साइड से आपको फोल्ड करके हैंडल बना लेने हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो आपको ज़रा सा काम का भी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर ले। और 2 इंचज़ पे हम यहाँ पे मार्क करेंगे और कट लगा लेंगे। उसके बाद हमें जिप को अटैच करना है। देखिए ऐसे आप अटैच कीजिए और फिर कर लीजिए प्रेस स्टिच। फ्रेंड्स, ऐसे वेस्ट कपड़ों से ही आप कुछ न कुछ नया बना के अपना हाथ बैठा सकते हैं, अच्छी सी फिनिशिंग ला सकते हैं। अब ऊपर का पार्ट हमने अटैच किया है और फिर की है प्रेस स्टिच। और अब हम कर देंगे जिप के अंदर रनर डाल देंगे और इसी के नाप से मैंने नॉन वन कट किया है और इसे स्टिच करके जोड़ लेंगे। फ्रेंड्स, नॉन वन नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप यहाँ पे सिंपल कपड़ा अस्तर यूज़ कर सकती हैं। तो ये हमारा पॉकेट बन गया है। अब आप सेंटर में ऐसे मार्क कीजिए और दोनों साइड 2 इंचज़ पे या 2.5 इंचज़ पे मार्क करें। हैंडल आप अपने अकॉर्डिंग जितनी भी सेंटर में जगह रखनी है उतनी रख के अटैच कर सकते हैं। तो ये हैंडल हमारे हो गए हैं अटैच। ठीक है, हैंडल अटैच करने के बाद आपको क्या करना है, ये बॉर्डर लेना है सेंटर का और इसे अटैच करना है जो हमने पहले कट किया था। तो ये सेंटर में हमने बॉर्डर को अटैच किया। उसके बाद अब हमें ये 4 पार्ट्स जो लिए थे उसे लेने हैं और इसे आपको यहाँ पे अटैच करने हैं। देखिए यहाँ पे स्टिच करना है पहले और दूसरा यहाँ पे अटैच करना है।
देखिए कटिंग में अगर आपको समझ में ना आए तो आप फिर से आगे कटिंग देख सकती हैं कौन सा पार्ट आपको कहाँ पे अटैच करना है। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से ये पार्ट्स अटैच कर लिए हैं और ऊपर आपको थोड़ा सा खुला छोड़ना है। तो ये दोनों साइड के पार्ट अटैच करने के बाद आपको यहाँ पे ये छोटे-छोटे दो पार्ट लेने हैं, सेंटर में नोचिस लगाना है और ये जो स्ट्रिप हमने ली थी उसका, उसके अंदर भी आप नोचिस लगाइए और यहाँ पे अटैच कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से कुछ हमें करना है। फिर आपको ये क्रॉस में कट करना है, ऐसे दूसरी साइड से कट कर लीजिए और सेंटर में ऐसे मार्क कर लीजिए और यहाँ से कट लगा लीजिए। अब आप यहाँ पे जिप अटैच कर लीजिए। फिर आप प्रेस स्टिच कर लें, दूसरी साइड भी प्रेस स्टिच कर लीजिए। अब आप जिप के अंदर रनर डाल दीजिए। अब देखिए इसे फोल्ड कीजिए, सेंटर में नोचिस लगाइए दोनों साइड और इसे आपको यहाँ पे अटैच करना है। देखिए यहाँ पे भी आप सेंटर में नोचिस लगाए, दोनों नोचिस को मिलाते हुए देखिए जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आप करते जाइए और यहाँ पे इसे जोड़ लीजिए। नीचे का बॉर्डर और ऊपर वाला जिप वाला जो बॉर्डर है दोनों को जोड़ लीजिए और नीचे जो खुला रहता है वो पार्ट भी आपको जोड़ लेना है। अब सेम वही तरीका आपको दूसरी साइड भी करना है। सेम वैसे ही नीचे और ऊपर का जिप वाला जो पार्ट है उसे स्टिच करके जोड़ लीजिए और जो खुला रहे वो भी आपको जोड़ लेना है। देखिए यहाँ से आपको स्टिच स्टार्ट करना है और यहाँ तक फिनिश करना है। ठीक है, ये हो गया। अब दूसरी साइड का भी आप कर लीजिए। तो ये बैग बनकर हमारी रेडी हो गई है। आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, वंदे मातरम।